हेलो गाइस, पिछले वीडियो में हमने वर्गमूल और घनमूल का ट्रिक सीख लिया था। तो उन, उनके अब सवालों को लगाने के लिए हमें कुछ सूत्र मालूम होने चाहिए जो सर्वसमिका सूत्र कहलाते हैं। सॉरी को सर्वसमिका सूत्र हमें पता रहेगा तो हम सवाल जल्दी ही लगा पाएंगे। तो इसलिए मैंने ये वीडियो सर्वसमिका का सूत्र के लिए बनाया है। तो पहला इसमें देखेंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B, ठीक है। अब आगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, A square plus B square minus two A B, ठीक है। सूत्र सिंपल है काफ़ी, आप लोगों को याद ही होगा। अगला A square minus B square का सूत्र क्या हो जाएगा, पहले कोष्टक में ए माइनस बी, दूसरे कोष्टक में ए प्लस बी, ठीक है। अब आगे A square plus B square का सूत्र क्या हो जाएगा, ए प्लस बी का whole square minus two A B. इसका एक और सूत्र होता है ए माइनस बी का whole square plus two A B, ठीक है। अगला देखेंगे हम ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर, जो ऊपर वाला जो दो सूत्र है उसको अगर हटाएंगे तो क्या मिलेगा हमें, प्लस फोर ए बी, ठीक है। अगला इसी टाइप का ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर, अगर इन दोनों को जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, टू, फिर कोष्टक में A square plus B square, ये हमारा हो गया A square plus B square, ठीक है। अगला देखेंगे हम लोग A plus B plus C का होल स्क्वायर, इसका क्या होता है, A square plus B square plus two plus C square plus two कोष्टक में A B A B plus B C plus C A, ठीक है। अगला देखेंगे हम A plus B minus C का होल स्क्वायर बराबर A square plus B square plus C square plus two कोष्टक में A plus A B minus B C minus C A, ठीक है। अगला A minus B plus C का होल स्क्वायर, तो A square plus B square plus C square plus two कोष्टक में minus A B minus B C plus C A, ठीक है, इसका एक और सूत्र हम लोग देखेंगे, A minus B minus C का होल स्क्वायर। इसका हो जाएगा A square plus B square plus C square plus two कोष्टक में A mi A minus A B plus B C minus C A. ठीक है, अब घन वाला सूत्र हम लोग देखेंगे। तो पहला देखेंगे इसमें ए प्लस बी का होल क्यूब, ठीक है, इसका हो जाएगा A cube plus B cube plus three A B कोष्टक में ए प्लस बी। ठीक है, अब देखेंगे ए माइनस बी का होल क्यूब क्या होता है। इसका होता है A A cube minus B cube, ये minus minus B cube minus three A B, फिर कोष्टक में ए माइनस बी। ये देखिए ए प्लस बी का होल क्यूब और ए माइनस बी का होल क्यूब में इसमें सारे प्लस हैं, इसमें सभी के माइनस हैं। ठीक है, तो अगला देखेंगे A cube plus B cube बराबर क्या होता है, पहले कोष्टक में ए प्लस बी और दूसरे कोष्टक में A square plus B square minus A B. ठीक है, दूसरा A cube minus B cube का सूत्र क्या हो जाएगा, पहले कोष्टक में ए माइनस बी, दूसरे कोष्टक में A square plus B square plus A B. ठीक है, तीसरा देखेंगे A cube plus B cube plus C cube minus three A B बराबर क्या हो जाएगा इसमें, पहले कोष्टक में A plus B plus C, फिर दूसरे कोष्टक में दूसरे कोष्टक में हो जाएगा A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. ठीक है, अगर A plus B plus C बराबर जीरो हो तब क्या हो जाएगा इसमें, तब हो जाएगा हमारा A cube plus B cube plus C cube minus three हो जाएगा, इसे थ्री बराबर हो जाएगा। मतलब A plus B plus C अगर जीरो हो गया तो माइनस थ्री ए बी को उस साइड ले जाएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, प्लस में आ जाएगा। ठीक है।